हिमाचल में चुनाव प्रचार ने जोर पकड़ लिया है। Congress और सत्ताधारी BJP जहां मुख्य मुकाबले में नजर आ रही है, तो वहीं पंजाब में जीत हासिल कर चुकी आम आदमी पार्टी ने भी एंट्री कर ली है। हालांकि उसकी जीत की उम्मीद कम है, लेकिन दोनों दलों को कुछ हद तक नुकसान होने की आशंका तो है। इन सब के बीच राज्य की एक महत्वपूर्ण सीट ने BJP की चिंता बढ़ा दी है। तो किस सीट ने और क्यों बढ़ाई है चिंता, आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। Congress और BJP दोनों ही दल इस समय हिमाचल में अपनी ताकत झोंक रहे हैं। हालांकि राज्य के राजनीतिक इतिहास को देखें तो यहां Congress की जीत की उम्मीद ज्यादा नजर आती है। ऐसे में सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी की टेंशन ज्यादा बढ़ गई है, जिसके चलते पीएम मोदी से लेकर J.P.Nadda सहित तमाम नेता लगातार हिमाचल दौरे पर हैं। लेकिन इन तैयारियों के बीच BJP का सबसे ज्यादा फोकस हिमाचल की चौपाल विधानसभा सीट पर है, क्योंकि ये सीट मुसीबत बनी हुई है, जिसका कारण है यहाँ Congress की मजबूती। हालांकि चौपाल विधानसभा सीट पर 2017 में भारतीय जनता पार्टी के बलबीर सिंह वर्मा ने जीत दर्ज की थी, लेकिन फिर भी आंकड़ों के मुताबिक भाजपा के मुकाबले यहां Congress की स्थिति अच्छी है। ऐसा इसलिए क्योंकि अभी तक चौपाल विधानसभा सीट पर कुल 11 बार चुनाव हुए हैं। इनमें Congress को 5 बार जीत मिली है, जबकि BJP सिर्फ 3 बार ही इस सीट पर जीत हासिल कर सकी है। यानी BJP के मुकाबले Congress चौपाल विधानसभा सीट पर लंबे समय तक जीत दर्ज करती रही है। हालांकि चौपाल विधानसभा सीट पिछले 2 चुनावों पर BJP के बलबीर सिंह वर्मा की पकड़ है, लेकिन Congress पिछड़ा वर्ग पर जिस तरह से फोकस कर रही है, उस हिसाब से इस बार बलबीर सिंह का इस सीट पर हैट्रिक लगाना मुश्किल नजर आ रहा है, क्योंकि इस विधानसभा सीट पर पिछड़ा वर्ग के मतदाताओं की संख्या निर्णायक मानी जाती है और इस सीट पर ब्राह्मण वर्ग के भी मतदाता हैं। आपको बता दें कि 68 विधानसभा सीटों वाले हिमाचल में राजनीतिक दलों का चुनाव प्रचार शुरू हो चुका है। 2017 के विधानसभा चुनाव में BJP को 44 सीटों पर जीत मिली, तो वहीं Congress को 21 सीटों पर जीत मिली थी, लेकिन इस बार बाजी पलट सकती है। dblive ki report.